नमस्कार दोस्तों, मैं dr Lalit Kumar Gangele अपने चैनल के एक और वीडियो में आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और दोस्तों, मेरा एनालिटिक्स मुझे बता रहा है कि लगभग 57% जो वीडियो में वॉच टाइम आ रहा है वो उन लोगों की तरफ से है जिनने चैनल को सब्सक्राइब ही नहीं करा है। तो दोस्तों, अगर मैंने अपने किसी भी वीडियो से आपके नॉलेज में रत्ती भर का भी इजाफा करा है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे हमको मोटिवेशन मिलेगा। दोस्तों, आज का जो वीडियो है वो एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक के बारे में है। जैसा कि आप थंबनेल में देख पा रहे हैं कि why the humanity is getting so sick, मानवता इतनी ज़्यादा बीमार क्यों पड़ गई है। ये उस जवाब के बारे में भी है जो हम पेशेंट के क्वेश्चंस को लेके देते हैं। पेशेंट हमसे अक्सर एक क्वेश्चन करता है और कई बार एज अ आम आदमी आपके दिमाग में भी ये सवाल पैदा होता होगा और एज अ डॉक्टर आपके दिमाग में पक्का यह सवाल पैदा होता होगा कि भाई ऐसा क्या हो गया है पिछले कई सालों के अंदर कि बहुत ही हम ऊल जलूल प्रकार की बीमारियां देख रहे हैं। हम टाइप वन डायबिटीज़, टाइप टू डायबिटीज़ देख रहे हैं बहुत ही यंग एज में, लोग थर्टीज़ फोर्टीज़ के पहले हो रहा है उनको। छोटे बच्चों के अंदर हम जुवेनाइल डायबिटीज़ देख रहे हैं, हम बहुत कम उम्र के अंदर कार्डियोवास्कुलर डिजीज़ और कार्डियोवास्कुलर इंसिडेंट्स देख रहे हैं। हम फोर्टीज़ और फिफ्टीज़ के बीच में लोगों को स्ट्रोक आता हुआ देख रहे हैं। हम महिलाओं के अंदर बहुत फ्रिक्वेंटली थायराइड देख रहे हैं। तो हमारी मानव जाति आज के तारीख में जितनी ज़्यादा सफ़र कर रही है, मुझे नहीं लग रहा है मानव जाति के इतिहास में कभी भी इतना ज़्यादा डिस्ट्रेस और पेन रहा होगा। और ये सवाल हमसे लोग अक्सर करते हैं कि सर ऐसा क्या हो गया। देखिए, दो प्रकार के लोग होते हैं, एक होते हैं बुद्धिजीवी और एक होते हैं आम भोले भाले लोग। तो जब बुद्धिजीवी लोग होते हैं, उनका सोचने का जो डायमेंशन है वो वाकई में बहुत ऊंचा होता है, वो बहुत ज़्यादा डेप्थ तक सोचते हैं किसी बारे में, किसी भी चीज़ के बारे में। और यहाँ पे हम उसी के बारे में बात कर रहे हैं कि हम इतना बीमार क्यों पड़ गए हैं, इसका ऐसा क्या कारण हो गया है कि हम लोग इतना ज़्यादा परेशान हैं आज की तारीख में। और इसका सॉल्यूशन वीडियो के अंत तक बने रहिएगा तो इसका सॉल्यूशन भी मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा। इसका इकलौता कारण है that we are not understanding our body language. देखिए, हम लोग अपने शरीर की भाषा को बिल्कुल भी नहीं समझ रहे हैं। अब शरीर की भाषा क्या होती है? शरीर की भाषा को समझने का लक्षण जो होता है, तरीका होता है, वो होता है सिम्टम्स, साइन एंड सिम्टम्स। हमको साइन एंड सिम्टम को समझना पड़ेगा, उसको अंडरस्टैंड करना पड़ेगा, उसको इंटरप्रिटेट करना पड़ेगा। अब शरीर की भाषा कैसी होती है? देखिए, शरीर एक छोटे बच्चे की तरह होता है कि एक छोटा बच्चा जब कोई जिद्द पकड़ता है तो हमको उसकी बात को तुरंत एट वंस हमको अंडरस्टैंड करना पड़ता है कि ये हमसे क्या कहना चाह रहा है।
और अगर हम उसकी वो चीज़ को मान लेते हैं तो वो बच्चा जो होता है वो तुरंत शांत हो जाता है। देखिए, शरीर भी ऐसा ही है। मेरे कहने का मतलब है कि जैसे कि मैंने आपको थ्योरी ऑफ सप्रेशन में समझाया था, यहाँ पे मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल देना चाहूँगा। Theory of suppression specially in the skin symptoms के अंदर, ये एक बहुत बड़ा कारण है हम लोगों के बीमार पड़ने का। हो क्या रहा है कि 99% जो कैप्चर है वो मेडिकल फील्ड वो है एलोपैथों के द्वारा, मतलब एलोपैथिक जो ऑर्थोडॉक्स टाइप की जो पैथी होती है उसके द्वारा, और उनकी पैथी के अंदर कोई भी सप्रेशन का कंसेप्ट नहीं है। इसको समझने के लिए थ्योरी ऑफ सप्रेशन उसके ऊपर कार्ड पे लिंक है, आप उसको जाके समझिए तो आप समझ जाएंगे मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। कहने का मतलब है हम बॉडी लैंग्वेज को समझ नहीं रहे हैं, हम उसको सिर्फ सप्रेस कर रहे हैं, क्योंकि 99% जो ट्रीटमेंट का मॉड है इस दुनिया में वो एलोपैथी है, और वो अपने आप को छोड़ के और अपनी बातों को और अपने थ्योरम्स को छोड़ के वो और कुछ चीज़ को समझने को तैयार नहीं है। अब ये थ्योरी ऑफ सप्रेशन क्या है? थ्योरी ऑफ सप्रेशन मतलब मैं आपको पहले भी बता चुका हूं कि कोई स्किन डिजीज़ अगर होता है तो उसके होने का क्या कारण है। What is the theory of skin disease in the homoeopathy? कि जब स्किन डिजीज़ होता है उसका मतलब यह है कि कोई इंटरनल ऑर्गन, कोई एक डिजीज़ फोर्स से अटैक जब होता है तो बॉडी अपने को प्रोटेक्ट करने को उसको in the form of skin disease surface पे रिफ्लेक्ट कर देती है, और जब उसको सरफेस पे रिफ्लेक्ट करता है तो वो हमको in the form of itch, in the form of eczema, in the form of psoriasis, in the form of fungal infection और in the form of any eruptive disease के रूप में हम उसको देखते हैं। और कायदे से उसको हमको उसी जगह पे, उसी स्किन के ऊपर ख़त्म करना होता है। पर क्योंकि 99% केस में ये जो पेशेंट होता है पहले अप्रोच करता है एलोपैथी में, और वहाँ पे वो लोग बीटामीथाजोन स्टेरॉइड्स के साथ कुछ एंटीबायोटिक्स का मिक्स बनाकर कुछ ऑइंटमेंट वो लोग लगा देते हैं। फलस्वरूप वो बीमारी वहाँ से गायब होती है और वो वापस अंदर उस ऑर्गन को अफेक्ट करती है। और दोस्तों ये आज से नहीं चला आ रहा है, ये मॉडर्न मेडिसिन की उत्पत्ति मतलब कुछ हज़ार साल पहले से इसकी शुरुआत हुई थी। और जैसा कि हम सब जानते हैं कि मॉडर्न मेडिसिन के पहले ऑर्थोडॉक्स मेडिसिन चलती थी, उनकी जो प्रैक्टिसेस होती थी वो बहुत ही ज़्यादा पागलपन भरी होती थी कि अगर किसी को कहीं बर्निंग पेन होता है तो वो गर्म तार डाल देते थे। तो उनका ये मानना था कि ये जो तार है इसके पेन के कारण इसको natural pain of the disease realise नहीं होगा। वो लोग ब्लड लेटिंग करते थे in the case of hypertension. जब बीपी बढ़ता था तो वो कहीं सुरक्षित जगह से थोड़े से इंसीजन लगा के खून को बहा देते थे। उनका ये मानना था कि ये हाइपरटेंशन का ये इलाज है। तो इस तरह के पागलपन और इंसेन नोशंस के कारण हुआ क्या कि बच्चा तो जिद कर रहा है, मतलब हमारा शरीर एक बच्चा है, इसने जिद करी कि भाई मेरे को ये चीज़ चाहिए, आप वो नहीं समझेंगे। जब आप वो नहीं समझेंगे तो उसका जिद करने का जो मैग्नीट्यूड है वो बढ़ जाएगा, वो और ज़्यादा नाराज़ हो जाएगा, वो और ज़्यादा उग्र हो जाएगा। हमारा शरीर बिल्कुल यही करता है कि शरीर को बेसिकली कोई होम्योपैथिक मेडिसिन का रिक्वायरमेंट है for the perfect and rational cure of that skin disease, पर आपने वो दिया नहीं, आपने उसको दिया एलोपैथिक मोड ऑफ ट्रीटमेंट जिसमें उसको सप्रेस कर, कर दिया गया। तो शरीर इसको कोई दूसरी भाषा में समझाने की कोशिश जरूर करेगा, पर आप तो समझ ही नहीं रहे हो ना, क्योंकि मॉडर्न मेडिसिन तो इक्वलेंट टू ब्लाइंड है, वो लोग अंधे के समान हैं, वो बिल्कुल कुछ नहीं देख रहे, कुछ कंसीडर नहीं कर रहे। तो वो शरीर क्या होगा कि वो उसको और दूसरी भाषा में बताने की कोशिश करेगा, पर अपन ने समझना ही नहीं है क्योंकि आपके पास वो विजन ही नहीं है। और दोस्तों यही जो सप्रेशन होता आ रहा है, इसी सप्रेशन ने ह्यूमन जीनोम के अंदर आज की तारीख में चेंजेस कर दिए हैं। आप मेरी बात को समझने की कोशिश करिए कि आज से कुछ हजार साल पहले अगर अपन एक वंश की बात करें कि कोई एक परिवार है, कोई मिस्टर एक्स वाई जेड है आज की तारीख में, तो उनके कितने एंसेस्टर्स रहे होंगे, उनके दादाजी, उनके परदादा, उनके परदादा, उनके परदादा। तो एक्चुअली ये जो सप्रेशन चला आ रहा है, जो डिसेंट डाउन होता जा रहा है, तो इसके अंदर देखिए इवोल्यूशन हर चीज़ का हो रहा था। बॉडी आपको बड़े प्यार प्रेम से समझाने की कोशिश करती है कि बेटा ये चीज़ है, इसको सही कर दो, इसका पूरा का पूरा लफड़ा ख़त्म हो जाएगा, पर अपन नहीं समझते हैं। और यही चीज़ है कि शरीर की जो भाषा है वो आज की तारीख तक आते आते वो और उग्र हो गई है। मतलब शरीर के अंदर जो सिम्टम्स हुआ करते थे पहले, वो बड़े बिल्कुल माइल्ड और जेंटल हुआ करते थे, बड़ा शरीर जेंटली बताता था। क्यों? क्योंकि ऐसे लोग थे तब इस चीज़ को समझने वाले लोग हुआ करते थे। अब आप पूछोगे होम्योपैथी के पहले ऐसी कौन सी पैथी थी जो रैशनली काम करती थी, क्योंकि होम्योपैथी तो तीन चार सौ साल पहले आई है। तो वो जो पैथी हुआ करती थी वो थी आयुर्वेदा, वो क्लासिकल इंडियन आयुर्वेदा हुआ करता था। और इसी क्लासिकल आयुर्वेदा का एक और वेरिएंट दुनिया में जो एग्जिस्ट कर रहा है आज भी, वो है चीन की पद्धति। चीन के अंदर, चीन ने आज तक अपने देश के अंदर कोई फॉरेन फार्मास्यूटिकल कंपनीज को एंट्री नहीं दी। चीन में आज भी जो इलाज होता है वो सो कॉल्ड वैद्यों के द्वारा होता है। वहाँ के जो डॉक्टर्स हैं वो जड़ी बूटियाँ प्रिस्क्राइब करते हैं। तो जो चीनी सभ्यता है वो बोलते हैं इस धरती पर सबसे पुरानी सभ्यता है, और यही वजह है कि चीन अलग-अलग देशों की ज़मीन के ऊपर अपना दावा ठोकता है, क्योंकि कहीं ना कहीं उसके पास उसकी मेन्यू स्क्रिप्ट के अंदर ये बात है कि भाई ये जो है हमारा पार्ट हुआ करता था पहले। मेरी बात आप समझ रहे हैं? तो जो इर्रेशनल ट्रीटमेंट हम लोग करते आ रहे हैं कई समय से, मतलब हजारों सालों से, उस ट्रीटमेंट ने क्या करा है, डिजीज को इवोल्यूट होने का मौका दे दिया। मतलब जो डिजीज हम आज देख रहे हैं वो हो सकता है कोई प्लेन स्किन डिजीज के फॉर्म में पैदा हुई हो कई सालों पहले, पर हमने उसको समझा नहीं, तो वो जो इवोल्यूशन उसने करा, तो इवोल्यूशन कहाँ होता है? देखिए, इवोल्यूशन जेनेटिक कोड के ऊपर होता है। तो अगर जेनेटिक कोड के ऊपर मानवता का इवोल्यूशन हो रहा है तो उस जेनेटिक कोड के ऊपर ही बीमारियां एनकोडेड हैं, क्योंकि ईश्वर ने हमारे अंदर एक टाइम बम पैदा करके हमको धरती पे भेजते हैं। जब भी एक मानव जन्म लेता है उसी समय से, उसी समय से उसकी एक उल्टी गिनती चालू हो जाती है कि ही that that person is going to die after seventy years. तो जो उल्टी गिनती चल रही है, तो वो उल्टी गिनती कैसे आई? हम लोग मॉर्टल क्यों हो गए? हम लोग इमॉर्टल क्यों नहीं हैं? हम लोग अमर क्यों नहीं हैं? हम लोग मॉर्टल इसलिए हैं क्योंकि हमारे जेनेटिक कोड के अंदर बीमारी का कोड हमेशा से रहा है जब से हम लोग पैदा हुए हैं। हाँ, इसका मॉडिफिकेशन अलग-अलग टाइम में अलग-अलग रूप में होता था। तो जो सप्रेशन हो रहा है आज की तारीख में, वो सप्रेशन जो होता है, वही जो सप्रेशन है वो हमारी पीढ़ियों से जो सप्रेशन ऑफ द डिजीज चलता आ रहा है, उसी सप्रेशन ने आज की तारीख में इतनी ज़्यादा टेन हेडेड मॉन्स्टर को जन्म दिया है जो मानवता के ऊपर दस के दस सर को लेके खड़ा हुआ है और वो हमको हर तरीके से परेशान कर रहा है, हर तरीके से हमको खाना चाहता है। तो इसका सॉल्यूशन क्या होगा? देखिए, इसका सॉल्यूशन एक ऐसा होगा कि अगर हमारे पास कोई जादू की छड़ी होती, उससे हम कुछ ऐसा कर पाते कि इस पर, इस दुनिया के हर पर्सन का अगर नहीं भी माने तो अगर सेवेंटी परसेंट लोगों का इलाज HOMOEOPATHY पे शिफ्ट हो जाता है और आज भी हम उस बॉडी लैंग्वेज को प्रॉपरली ट्रीट कर पाते हैं तो शायद मानवता आगे जाकर बच जाएगी। क्योंकि आप देख रहे हैं कितनी बुरी चीज़ें हो रही हैं, मतलब बहुत कम उम्र में लोग हार्ट अटैक, कार्डियक अरेस्ट से एक्सपायर हो रहे हैं और उसका कोई सर पैर नहीं निकल रहा है। मतलब डॉक्टर्स को भी नहीं समझ में आ रहा कि how is it possible to have a cardiac arrest in the age of thirties, in the age of in fact twenties में, ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी एट में मैंने पचासों केस आज तक सुन चुका हूँ कि यार सत्ताईस अट्ठाईस साल के लड़कों को कार्डियक अरेस्ट हो रहा है, अटैक आ रहा है, they are going to expire. तो दोस्तों, मानव जाति को बचाने का एक ही तरीका है, और ये जो चीज़ है, ये जो टाइम बम हमारे अंदर फिट हो गया है, इसको होम्योपैथिक टर्मिनोलॉजी में बोलते हैं कि ज़्यादातर पेशेंट्स जो right now they are in the phase of latent miasm, क्योंकि मायजम एक्सप्रेसिंग स्टेट में जब आता है, मायजम जब भी एक्सप्रेसिंग स्टेट में आता है तो वो साइन एंड सिम्टम से भरा हुआ होता है। कहने का मतलब आप समझिए कि अगर कोई सोराइसिस का पेशेंट है तो वो सोराइसिस का पेशेंट मेरे पास आया तो मेरे को ये समझना है सबसे पहले कि इसकी मायजम की स्टेट जो है वो एक्सप्रेस्ड है, मतलब उसका सोराइसिस सरफेस है, मतलब उसकी इंटरनल ऑर्गन, इंटरनल बॉडी उस चीज़ से बिल्कुल फ्री है। पर जब इसी पेशेंट को एलोपैथी दवाओं से इसका सोराइसिस सप्रेस कर दिया जाएगा तो ये कहलाएगी लेटेंट स्टेट ऑफ मायजम, सोरा की लेटेंट स्टेट। और सोरा की लेटेंट स्टेट ही इस दुनिया की हर बीमारी का सबसे बड़ा कारण है, क्योंकि लोगों का सोरा सप्रेस करा जा रहा है, उनके जो एक्सप्रेशन है वो सप्रेस करे जा रहे हैं। सोरा के क्या क्या एक्सप्रेशन है, ईच के अलावा क्या क्या एक्सप्रेशन है कि जितने भी एक्सक्रीशन बॉडी से होते हैं, डिस्चार्जेस होते हैं, वो सारे सोरा के एक्सप्रेशन हैं। जैसे कि ओटोरिया, कान से डिस्चार्ज होना, lacrimation, nasal discharge in the form of coryza, menses, loose motion, diarrhoea, weeping eczema, ऐसे स्किन डिजीज होते हैं जिससे मतलब पानी निकलता है। तो ये सारी चीज़ें जहाँ पे कोई चीज़ बॉडी इक्विलिब्रियम में रहने को एक्सप्रेस कर रही होती है, डिस्चार्ज कर रही होती है, उन डिस्चार्जिंग स्टेट में उस बॉडी को हम कहेंगे कि ये सोरा की एक्सप्रेसिव स्टेट में है पेशेंट। पर उसी को जब सप्रेस कर दिया जाएगा कि ओटोरिया हो रहा है, डॉक्टर साहब ने एंटीबायोटिक दी, वो सप्रेस हो गया, ठीक है ना। कोई स्किन डिजीज हो रहा है, एक्जिमा है, वीपिंग एक्जिमा है, ड्राई एक्जिमा है, सोराइसिस है, उसको आपने बीटामीथाजोन जैसा ट्यूब दिया और इंटरनली कार्टिकोस्टेरॉइड की टैबलेट दी, वो सप्रेस हो जाएगी। अब ये लोग चले गए लेटेंट स्टेट ऑफ मायाज्म में। और आज की तारीख में humanity के अंदर जितनी भी प्रॉब्लम हो रही है, अगर उनको 100% समझ लें, स्पेशली द क्रॉनिक वन, जो क्रॉनिक हैं, जो बहुत ज़्यादा लीथल हैं, तो ये सारे की सारी बीमारियां अगर होम्योपैथिक डिस्क्रिप्शन में हमको डालना है कि इसका क्या स्टेट है, तो that is the latent miasm. Miasm को हम लोगों ने सप्रेसिव ट्रीटमेंट कर करके लेटेंट स्टेट में पहुंचा दिया है। और जब तक इस लेटेंट स्टेट के मायाज्म को हम वापस से एक्सप्रेसिव स्टेट में नहीं लेके आते, तब तक मानव जाति का कोई भला नहीं होना है। और ये वीडियो हमेशा अगर यूट्यूब होगा तो यूट्यूब पे अपलोडेड रहेगा, और आज से 50 साल बाद भी जब लोग इस वीडियो को देखेंगे तो मेरी बात को बिल्कुल एक्लेम करेंगे कि ये इस आदमी ने इतने साल पहले बिल्कुल सही चीज़ बोली थी। दोस्तों, आपको एक बात पता है, हम लोगों के पास समय के साथ पैसा आया है, हम लोगों का डेवलपमेंट हुआ है, हम लोगों का विकास हुआ है, पर शारीरिक अगर भाषा में बात करें, as far as the body is concerned we are getting deteriorated. हम लोगों का डेवलपमेंट का ग्राफ ऐसा है ऊपर की तरफ, पर हमारी बॉडी का जो ग्राफ है वो डिक्लाइनिंग है। तो और इस ग्राफ के हिसाब से ये रिसर्च में पता चला है कि आज से 100 साल पहले लाइफ एक्सपेक्टेंसी बहुत ज़्यादा होती थी, उसके बाद आज की तारीख में ये लाइफ एक्सपेक्टेंसी उससे कम से कम 20-25 साल कम हो चुकी है। और मैं चैलेंज कर रहा हूँ कि आपके बच्चे और आपके पोते पोती और उनके पोते पोती ये लाइफ एक्सपेक्टेंसी और कम होगी। और इस लाइफ एक्सपेक्टेंसी को तब तक नहीं बढ़ाया जा सकता जब तक लोग HOMOEOPATHY को full flag main stream pathy के रूप में नहीं एक्सेप्ट करते।
और दोस्तों, आपसे गुजारिश है, ये आप लोग कर सकते हैं, मैं किसी सरकारी संस्थान से ये गुजारिश नहीं कर रहा हूँ, मैं गवर्नमेंट से ये गुजारिश नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि गवर्नमेंट कभी नहीं करेगी। पर अगर आप लोग जागरूक हो जाएंगे, एक आम आदमी जागरूक हो जाएगा, और आप लोग इस वीडियो से अगर ये रेफरेंस निकाल पाओ कि मैं क्या कहना चाहता हूँ, तो ये, ये काम <coughs> बिल्कुल आसानी से हो सकता है। बस आप लोगों को शिफ्ट होना पड़ेगा टुवर्ड्स the homeopathy, आप लोगों को शिफ्ट होना पड़ेगा towards the homeopathic mode of practice में। आप लोग अगर शिफ्ट होंगे तो पूरा देश शिफ्ट होगा, पूरी दुनिया शिफ्ट होगी, सारी सरकारें शिफ्ट होंगी, सारी मेडिकल एसोसिएशन शिफ्ट होंगी। तो दोस्तों, आज के वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो अगर अच्छा लगे तो इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। बहुत जल्द अगले वीडियो में मुलाकात होगी। नमस्कार।